Adijupali Education में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे how to prepare GK and GS easily, मतलब आप जीके और GS की तैयारी आसानी से कैसे कर सकते हैं, मतलब उसको कैसे पढ़ सकते हैं। काहे कि क्योंकि बहुत प्रॉब्लम होता है जीके को याद करने में, उसको फिर बनाने में, और बहुत ज़्यादा पढ़ने के बाद भी एग्जाम में जब एग्जाम हॉल में जाते हैं तो मुश्किल से पंद्रह या दस क्वेश्चन ही बना के आ पाते हैं। तो आज हम देखेंगे कि आप कैसे जीके और GS को आसानी से पढ़ सकते हैं और एग्जाम हॉल में ज़्यादा से ज़्यादा आप स्कोर कर सकते हैं। तो जीके और GS की कोई भी एग्जाम हो, हर एग्जाम या एसएससी का एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, हर एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसे। सबसे पहले है सिलेबस। आप सिलेबस को कैसे देखते हैं? सिलेबस की जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। सिलेबस की जानकारी होना कि किस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, जैसे आप एसएससी की अगर तैयारी कर रहे हैं या रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो एसएससी की एसएससी का जो सिलेबस है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। रेलवे का अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे के सिलेबस के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो देखिए, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है कि एसएससी में कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, कैसे कैसे आएंगे, कितने पार्ट में एग्जाम होते हैं। तो आपकी जिस भी एग्जाम की तैयारी करें, जैसे देखिए general intelligence and reasoning, general awareness, quantitative aptitude, English comprehension, इस सबसे पच्चीस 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 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि आपका कौन सा पार्ट है जो कमज़ोर है। किसी भी स्टूडेंट का सभी चारों के चारों पार्ट इंपॉर्टेंट मतलब मजबूत नहीं हो सकते हैं, तो वो किस पार्ट पर ज़्यादा मेहनत करे कि उसको ज़्यादा नंबर उठे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में किसी बच्चे का बहुत अच्छा स्कोर होता है और जनरल अवेयरनेस पर उसका स्कोर कम होता है, तो वो जनरल अवेयरनेस अगर पता रहेगा कि जनरल अवेयरनेस पहले आता कितना है एग्जाम में, तो यानी यहाँ पर पचास नंबर का पच्चीस क्वेश्चन आते हैं और पचास नंबर का आता है, तो यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि हर एग्जाम में कितना कितना क्वेश्चन किस किस सब्जेक्ट से पूछा जाता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं हम फिर इसमें इस अब देखते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमको GS GS के बारे में पढ़ रहे हैं इसमें, तो हम GS के आप पहले देखेंगे कि क्या सिलेबस है उस एग्जाम के लिए। तो एसएससी में एग्जाम के लिए हम देख रहे हैं तो भारत इसमें क्या आता है, भारतीय इतिहास से आता है, संस्कृति से आता है, पर्यावरण, भारत अथवा भूगोल के भाग में, अर्थशास्त्र, राजनीति, विज्ञान और रसायन शास्त्र जिसको केमिस्ट्री बोलते हैं, भौतिकी, फिजिक्स यानी करंट अफेयर्स, खेल और भारतीय संविधान, इस तरह से क्वेश्चन ये सबसे आते हैं। तो हमें इसके बारे में पूरा पता होना चाहिए और इस इस पार्ट पर, जिस जिस पार्ट पर, जैसे भारतीय इतिहास है तो इस पार्ट पर ज़्यादा जोर देकर पढ़ना चाहिए, जिससे कि हम एग्जाम में जब एग्जामिनेशन हॉल में जाके बैठे तो हम आसानी से उस क्वेश्चन को बना सकें। ठीक है, अब आता है कि आप प्रैक्टिस कैसे करिएगा। तो अब प्रैक्टिस है कि क्वेश्चन बैंक कैसे बनाना है, कैसे जीके की याद। सिलेबस के बाद आप दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन बैंक। आप एक क्वेश्चन बैंक ले लीजिए। क्वेश्चन बैंक लेने के बाद उसे कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन बैंक को उसे आंसर जैसे इस तरह से क्वेश्चन है दिया हुआ, जैसे ह्वेनसांग किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था, तो इसको थ्रू आउट इसका आंसर जो डायरेक्ट आप पढ़ लीजिएगा। इसमें आपको ये नहीं करना है, बनाना नहीं है, डायरेक्ट ह्वेनसांग किसके शासनकाल में आया था ये क्वेश्चन बैंक ले लेंगे, या क्वेश्चन बैंक लेके हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था उसमें टिक लगा देंगे और इसको याद, इसको पढ़ते जाएंगे, पर थ्रू आउट पढ़ेंगे। सिर्फ पढ़ने से क्या फायदा होगा, ये क्वेश्चन बैंक पढ़ने से फायदा क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि ये सब्जेक्ट, जैसे हम इतिहास पढ़ रहे हैं तो इतिहास सब्जेक्ट में इतिहास सब्जेक्ट से तो बहुत से लेसन है, तो कौन सा लेसन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हमको किस लेसन के बारे में ज़्यादा पढ़ना है। हमको यहाँ पर देखिए जैसे ह्वेनसांग के बारे में हमको पढ़ना है, ह्वेनसांग के बारे में हम ज़्यादा पढ़ेंगे। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में पढ़ेंगे, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में पढ़ेंगे, ये सब हम इसमें से जानकारी हासिल इकट्ठा करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन बैंक का इंपॉर्टेंट, यानी क्वेश्चन बैंक आपको बताता है कि आपको किस राह पर, मैंने किस रास्ते पर जाना है, ठीक है। चलिए उसके बाद जब क्वेश्चन बैंक आप देख लिए कि हमको क्वेश्चन बैंक में ये ये क्वेश्चन आ गया, ऐसे ऐसे पढ़ना है, तो उसके बाद आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्या चीज़ का, बुक का, कि कौन सा बुक आप फिर लीजिएगा, किस बुक की तैयारी करिएगा कि आपको ज़्यादा फायदा हो और बुक कैसे आपको पढ़ना है। तो बुक तो सबसे पहले बुक दो टाइप के होते हैं, एक जिसमें थ्योरी लिखा रहता है और दूसरा वो जिसमें फैक्ट होता है। तो पहले थ्योरी को समझते हैं। थ्योरी वाला बुक ऐसे रहेगा जिसमें जैसे मुगल कौन थे उसमें पूरा थ्योरी दिया हुआ रहेगा कि मुगल के दो शासक वंशों के वंशज थे, माता की ओर से मंगोल शासक, इस तरह से आप इसको पढ़ना है। इसे अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप थ्योरी से पढ़ सकते हैं, लेकिन आजकल का एग्जाम में टाइम ज़्यादा नहीं रहता है बच्चों के पास, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, फैक्ट का जो बुक होता है उसका यूज करना चाहिए। जैसे देखिए इसमें फैक्ट दिया हुआ है, डायरेक्ट आपको हम फैक्ट समझ में आएगा कि डायरेक्ट इसमें नोट्स जैसा बना हुआ ही रहता है। जैसे देखिए इसमें लिखा हुआ है मुगल वंश का संस्थापक बाबर था, डायरेक्ट फैक्ट है इसमें और इधर उधर का बात नहीं रहेगा, ठीक है। बाबर एवं उत्तरवर्ती मुगल शासक तुर्क एवं सुन्नी मुसलमान थे। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद पदशाही की स्थापना की थी। इस तरह से इसमें सब टॉपिक आपको मिल जाएगा, डायरेक्ट इसका आंसर आप पढ़ सकते हैं। तो इसको भी आपको इसे फैक्ट वाले जो बुक है इसको पढ़ना कैसे है, थ्योरी वाला बुक तो आपको पढ़ना है, उसको नोट्स बना के पढ़ना है, ऐसे पढ़ना है, उसको हम बताएंगे आगे, लेकिन पहले इसे समझिए कि आपको इसे कैसे पढ़ना है। तो इसे आपको पढ़ना है डायरेक्ट थ्रू पढ़ते जाना है, इसको बीच में कहीं भी आपको कहीं नोट नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, इसको डायरेक्ट पढ़ना है। जैसे ये देखिए मुगल वंश है तो मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। बाबर एवं उत्तरवर्ती मुगल शासक तुर्क एवं सुन्नी मुसलमान थे। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद पदशाही की स्थापना की, जिसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। इस तरह से आपको पढ़ते जाना है। बाबर का जन्म 24 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ। तो इस तरह से जब आप पूरा एक बार पढ़ लीजिएगा इसे, है ना, ये Lucent book का है, आप Lucent भी ले सकते हैं। उसके बाद इस बुक में आप घटना चक्र का भी बुक ले सकते हैं, उसके बाद आप स्पीडी का भी बुक ले सकते हैं। आपको जो मैंने वो बुक ले लीजिए और उससे आप पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं।
तो इसे पूरा थ्रू आउट पहले एक बार पढ़ जाएगा, जो भी एक ही बुक पढ़िएगा, लेकिन जो भी बुक लीजिएगा एक ही बुक लीजिएगा जिसका हम नाम बताएं उसमें। उसके बाद थ्रू आउट इसे पढ़ते चल जाना है कंटिन्यू, बीच में कहीं नहीं रुकना है। और डेली का ये नियम बनाना है कि डेली एक लेसन यानी एक पेज ही पढ़ना है, ज़्यादा नहीं कहें, क्योंकि इसमें ज़्यादा पड़ेगा तो देखिए इसमें कितने सारे पॉइंट है, बहुत सारे पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक, तो एक पेज में आपको बहुत सारा पॉइंट मिल जाएगा। तो डेली एक पेज पढ़ना है ये इतिहास से। इसी तरह से एक पेज डेली पढ़ना है आपको भूगोल से, उसी तरह से एक पेज डेली पढ़ना है आपको संविधान से, यानी चार सब्जेक्ट आप लीजिएगा और डेली चार सब्जेक्ट का डेली एक एक पेज ही पढ़िएगा, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। उसको पढ़ने के बाद क्या करना है, पढ़ने के बाद करना है कि एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बुक लेना है, जो मल्टीपल चॉइस एमसीक्यू जिसको बोलते हैं, जिसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहते हैं। जैसे आप मान लीजिए अभी पिछले में क्या पढ़े, मुगल वंश पढ़ लिए, तो मुगल वंश से उसमें क्वेश्चन दिया हो रहेगा, ठीक है, इस तरह से कि भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था, ठीक है, तो भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था, तो उसमें आप पढ़ लिए हैं उधर, इसमें आप पढ़ लीजिएगा कि मुगल वंश का संस्थापक बाबर था, देखिए दिया हुआ है इसमें मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। और इसमें आप क्या क्या कीजिएगा, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था, इसमें आप बाबर पर क्या कर लीजिएगा, टिक लगा दीजिए। इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, आप तुरंत पढ़िएगा, पढ़ना है उसे और उसी दिन उसका आपका ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनाना है। तो ये भी आपका घटना चक्र का और Lucent का एमसीक्यू का बुक आपको बाजार में मिल जाएगा, आपके पास ये बुक तो होना ही चाहिए। तो इस तरह से आप इसे कंप्लीट करिएगा। जैसे एक लेसन उसका पढ़ना है और उसी का एक लेसन आपको एमसीक्यू से, ये जो एमसीक्यू है यहाँ पर, इससे आपको बनाना है इस तरह से, ठीक है। अब बनाने के बाद अब तो हो सकता है कि आपसे पूरा ना बने, ये जरूरी नहीं है कि आपसे पूरा बन जाएगा, क्योंकि आप तो थ्रू आउट पढ़ रहे हैं, तो एक बार में नहीं बनेगा। तो जो क्वेश्चन आपसे बना और जो छूट गया उसको आप क्या करिएगा कि उसे आप उसे रहने दीजिएगा, एक बार और इसे पढ़ना है, इसे अभी दोबारा इसे आपको पढ़ना है, क्योंकि वहां पर तो आप क्वेश्चन पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो आपको फिर से इसमें मान लीजिए कि आपको इसमें नहीं बना, मान लीजिए कि बाबर का जन्म कब हुआ आपको ये नहीं बना था उधर चौदह सौ तिरासी से चौबीस फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। तो आपको क्या होगा कि उधर जब नहीं पढ़े हैं तो आपके माइंड में ये क्वेश्चन रहेगा कि ये कब हुआ था, हम इसमें अब उस चीज़ को ध्यान से पढ़ेंगे। तो पहला बार आप ऐसे ही पढ़े थे, आपका कोई माने मोटिव नहीं था, लेकिन आप जब सेकेंड बार पढ़िएगा तो आपका मोटिव रहेगा कि हमें इसमें ढूंढना है, क्या ढूंढना है कि बाबर का जन्म कब हुआ था, चौदह क्या चौबीस फरवरी चौदह सौ तिरासी में हुआ था। तो आप इस, आपका मोटिव था इसे ढूंढना, तो आप इसे अब ढूंढ कर पढ़िएगा तो ये आपको ज़्यादा याद होगा, विश्वास कीजिए हंड्रेड परसेंट आपको इससे फायदा होगा। और जब जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा आप सिर्फ एक महीने कीजिए, आपका देखिएगा कि आपका जीके का लेवल एकदम मतलब सीधे पचास परसेंट यानी बढ़ जाएगा। जितना आप हैं अभी, अगर मान लीजिए अभी पच्चीस परसेंट करते हैं तो पच्चीस परसेंट यानी और ऊपर से बना सकते हैं, हमने पचास का पचास क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आपका इस तरह से पढ़ना है। तो इस तरह से पढ़ने के बाद आप फिर इसे बनाइएगा, मतलब ये एमसीक्यू को फिर आपको बनाना है, जो ये एमसीक्यू है दिया हुआ इसे आपको फिर से एक बार बनाना है। इस बार जब बनाइएगा तो आपको हो सकता है कि टोटल ना बने दस क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन में आपका दस क्वेश्चन रह जाए। तो उस दस क्वेश्चन को आप क्या करना है कि दस क्वेश्चन को नोट करना है नोटबुक में। नोटबुक आपका एक बना होना चाहिए, उस नोटबुक में दस क्वेश्चन जो आपको नहीं आए हैं उस दस क्वेश्चन को नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। नोट करने के बाद क्या करना है कि नोट कर तो लीजिएगा, अब आपका बात आता है रिवीजन करने पर। रिवीजन कैसे करना है, तो रिवीजन करना है, रिवीजन का एक स्टाइल होता है, इसे आप ध्यान से समझिएगा, ये पॉइंट आपको ज़्यादा समझना है। रिवीजन का क्या स्टाइल होता है, तो रिवीजन का या स्टाइल है वो डेली, उसे डेली कीजिए, ठीक है, नहीं तो वीकली कीजिए। नहीं, पहले तो जो भी चीज़ आप पढ़िएगा, जैसे मान लीजिए कि डे वन में आप उसमें लिखिएगा, डे वन में आपको दस क्वेश्चन नहीं आया, डे टू में भी दस क्वेश्चन नहीं आया, तो जब आप डे टू लिखिएगा उससे पहले डे वन का जो लिखा हुआ है दस क्वेश्चन उसे पढ़िएगा। ध्यान से समझिएगा बात। डे वन में आपको मान लीजिए दस क्वेश्चन नहीं आया, पहला दिन आप पढ़े आपको दस क्वेश्चन नहीं आया, आप अपने नोटबुक में नोट किए, जो नोटबुक हम बताएं उसमें आप नोट कर दिए दस क्वेश्चन, ठीक है। जब सेकंड डे आप पढ़ने जाइएगा, ये सेकंड डे, तो पहले पढ़ने से पहले ये दस क्वेश्चन को आप रिवाइज कीजिएगा। दस क्वेश्चन को पढ़ने में कितना, दस सेकंड लगेगा, दस मिनट लग जाएगा, दस मिनट नहीं लगेगा, मतलब एक मिनट लगेगा, तो इसको पढ़ लीजिएगा, यानी वो आप एक मिनट नहीं छोड़िएगा, रिविजन बहुत जरूरी है, ठीक है। उसके बाद आप ये सेकंड डे का पढ़िएगा। मान लीजिए सेकंड डे में भी आपको दस क्वेश्चन नहीं आया तो आप इसे भी नोट कर लीजिएगा। अब जब तीसरा दिन पढ़ना स्टार्ट करिएगा तो ये दोनों को यानी बीस क्वेश्चन को आपको याद कर लेना है, मैंने फिर से पढ़ना है। तो ये दो बार पढ़ लिए, पहला दिन वाला तो दो बार पढ़ लिया, दूसरा दिन वाला एक बार पढ़े। इसी बार जब चौथा दिन में जाइएगा तो इस तीनों दिन का पढ़िएगा। जब इसी तरह से पांचवा दिन में जाइएगा तो ये चारों दिन का पढ़िएगा, छठा दिन में जाइएगा तो ये पांचों दिन का पढ़िएगा, और सातवां दिन में जब जाइएगा तो सातवां दिन पढ़ना नहीं है। सातवां दिन में क्या करिएगा, ये टोटल क्वेश्चन को एक बार रिवाइज करिएगा, ठीक है। रिवाइज करने के बाद जब आठवां दिन में जाइएगा तो ये पहला डे का जो है इसे छोड़ दीजिएगा, अब पहला डे का नहीं पढ़ना है, ठीक है। यानी अब क्वेश्चन आपका पचासी पढ़ना है, इस तरह से आपको डेली फिर पचासी क्वेश्चन पढ़ना रहेगा। क्यों? क्योंकि ये आपका पहला डे का तो पढ़ना नहीं है, दूसरा दिन ऐसा ही होगा कि अब ये दूसरा भी नहीं पढ़ना होगा, तो इसे आप कैसे पढ़िएगा, इसे अब एक सप्ताह में एक बार पढ़िएगा। ये जो पहला दिन का जो क्वेश्चन है ये अब पढ़ना, सात दिन पढ़ने के बाद छोड़ देना है, सात दिन के पढ़ने के बाद अब एक सप्ताह में एक बार इसको याद करिएगा, यानी एक महीने में चार बार, ठीक है। अब एक महीने में चार बार याद करने के बाद इसी तरह से इसको कीजिएगा, इसी तरह से इसको कीजिएगा, इसी तरह से इसको कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मंथली महीना में एक बार इसे आप क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इस तरह से आपका ये क्या हो जाएगा, कंठस्थ हो जाएगा। इसे हम एक बार और बताते हैं, समझिएगा। सबसे पहले पढ़ना स्टार्ट कीजिएगा, मान लीजिए डे वन पढ़े, पढ़ लिए, पढ़ने के बाद उसका जो दस क्वेश्चन नोट किया आप नोट करके नोटबुक में रख दीजिए, और नोटबुक को आप पहला दिन जब दूसरा दिन का पढ़ने जाइएगा तो इसे रिवीजन करना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा दिन का पढ़ना है, दस क्वेश्चन और आ गया, तो जब तीसरा दिन जाइएगा तो ये बीस क्वेश्चन को रिवीजन करना है। जब चौथा दिन पढ़ने जाइएगा तो इस तीनों क्वेश्चन को रिवीजन करना है। इसी तरह से आप जब सातवां दिन में जाइएगा तो कुछ भी नहीं पढ़ना है और ये टोटल को सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है। जब आठवां दिन में जाइएगा तो ये पहले दिन का जो है, सात दिन पढ़ लिए थे कंटिन्यू, तो ये पहले दिन का जो है उसको अब नहीं पढ़ना है, उसको छोड़ देना है, उसको अब सप्ताह में सिर्फ एक दिन पढ़िएगा, ठीक है। और उसके बाद सप्ताह में जब एक दिन पढ़िएगा तो जब चार सप्ताह इस चीज को पढ़ लीजिएगा डे वन वाले को, तब इसको अभी एक महीने में सिर्फ एक बार पढ़ना है। ये रिवीजन का स्टाइल है, ठीक है। इस ऐसे करने से तो आपके माइंड में ऐसा घुस जाएगा जीके कि आप चाह के भी उसे बाहर नहीं निकाल पाइएगा, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया पॉइंट, ठीक है। आगे चलते हैं। अगर आपको ये पॉइंट समझ में आ रहा है, अगर नहीं आया आएगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपको समझाएंगे, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद है नोट्स। नोट्स सबसे इंपॉर्टेंट है, हम जो ऊपर में नोट्स बनाने के लिए गए हैं, नोट्स बनाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप नोट्स कैसे बनाते हैं। तो नोट्स जो आप ये ऊपर में हम बताए थे कि थ्योरी बुक से हम आप जब पढ़िएगा तो नोट्स कैसे बनाइएगा, तो नोट बनाने के लिए सबसे पहले कि किसी भी लेसन को आपको जैसे मुगल कौन थे ये पढ़ना है, तो पहले थ्रू आउट एक बार पढ़ जाना है, कुछ भी नहीं करना है, एक बार पढ़ जाना है। मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे, माता की ओर से वे मुगल शासकों चंगेज खां जो चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों में राज करते राज करता था के उत्तराधिकारी थे। इस तरह से ये कंटिन्यू नीचे तक पढ़ जाना पहला बार में, ठीक है। सेकेंड बार में क्या करना है कि अब पढ़ना है तो हाईलाइट करना है। मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे, क्या कि आप एक बार पढ़ चुके हैं तो आपको पता है कि कहाँ पर इंपॉर्टेंट है। माता की ओर से वे मंगोल शासक चंगेज खां, तो चंगेज खां में की वर्ड है, चंगेज चंगेज खां पर हम टीक लगा देंगे। जो चीन, तो चीन में लगा देंगे। मध्य एशिया, तो मध्य एशिया पर इंपॉर्टेंट वर्ड पर आपको टिक लगाना है। अब ये तो नहीं लगाएंगे कि जो में भी लगा देंगे, और में भी लगा देंगे, के में भी लगा देंगे, कुछ में भी लगा देंगे, ये इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं है। इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है, चंगेज खान है, ठीक है। अब मुगल नहीं है इंपॉर्टेंट वर्ड, क्यों? क्योंकि मुगल के बारे में ही पूरा पढ़ना है, इसलिए मुगल कोई इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं है। शासक, इतिहास में शासक कोई इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट वर्ड क्या होता है, नहीं होता है, आपको ये भी अगर समझ में नहीं आता है तो ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपको बताएंगे इंपॉर्टेंट वर्ड यानी की वर्ड को पहचानने के लिए। तभी सबको आपको क्या करना है, हाईलाइट करना है और इसे नोटबुक में नोट करना है, ठीक है ना। चंगेज खां, तो चंगेज खां के बारे में लिख देना है, चंगेज खां लिखकर उसके बाद लिख देना है कि चीन और मध्य एशिया का राज करता था, बस इतना ही लिखना है। इस तरह से आपका अपना नोटबुक एक तैयार हो जाएगा और इस नोटबुक का भी क्या करना है, उसी नोटबुक में लिखना है और इसका भी आपको प्रत्येक दिन प्रैक्टिस करना है जैसे पिछले सबका करते थे, ठीक है। अब जब लास्ट में आ गए आपका इतना तैयारी होने के बाद अब आपका टेस्ट हो रहा है, मतलब आप अब कितना जाने हैं, आप कितना जाने हैं इसके लिए क्या करेंगे, आप देखिए कितनी बार प्रैक्टिस कर लिए, आप पहले क्वेश्चन बैंक से बना लिए, फिर बुक से पढ़ लिए, फिर एमसीक्यू से पढ़ लिए, फिर उसका रिवीजन भी किए हैं, डेली नोट्स भी बनाए हैं। अब उसका हम क्या करेंगे कि मॉडल सेट से प्रैक्टिस करेंगे। क्या चीज़ से प्रैक्टिस करेंगे, मॉडल सेट से, ठीक है। तो मॉडल सेट से प्रैक्टिस करेंगे, एक मॉडल सेट ले आएंगे। मॉडल सेट क्या होता है, मॉडल सेट होता है कि कि आपका एग्जाम अब कैसा आएगा। बहुत से जो जैसे ये Lucent भी बनाते हैं, बहुत से और जो स्पार्क कंपनी है वो बनाती है बुक्स ऐसा, तो उस तरह से एक मॉडल सेट ले आइएगा। मॉडल सेट का क्या करना है, आपका प्रैक्टिस करना है। तो प्रैक्टिस करना है तो आपको आंसर जब यहाँ पर देखिए, जैसे सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग किसके अधीन चला गया, तो आपको अगर ये डायरेक्ट आंसर आ रहा है सेल्यूकस, तो डायरेक्ट पर आप क्या करिएगा, मार दीजिएगा कि सेल्यूकस आंसर हो गया, ठीक है। अगर आपको अब नहीं आ रहा है तो आप इतना जो पूरा पढ़े हैं पीछे ये सब क्वेश्चन बैंक, आपके माइंड में इतना तो आइडिया अब आ जाएगा कि आप क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं। लास्ट लाइन देखिए लिखा हुआ एलिमिनेट कर सकते हैं कि नहीं मिनांडर तो नहीं होगा, रुद्र दमन तो नहीं होगा, इसके बारे में तो कभी ऐसा नहीं आया, कनिष्क तो नहीं होगा, तो कौन होगा, सेल्यूकस निकेटर होगा। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आपको ये पूरा समझ में आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया है और मेरा मेहनत आपको अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, इस चैनल को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक बच्चों को इससे फ़ायदा हो सके। ऐसे ऐसे वीडियो और आपको किस विषय पर आपको वीडियो चाहिए, नोट्स बनाने पर वीडियो चाहिए, क्या चीज़ पर वीडियो चाहिए, आप बताइएगा, मैं आपको वीडियो उपलब्ध कराऊंगा। धन्यवाद, जय हिंद।